उत्रपरदेश के हर दोई में हो रही बेमोसम बरसाथ से गेहूं की फसल ओंधे मुहू गिर गई है सासो मटर चना की फसल भी बरबादी की कागार पर पोच गई है सुभे किसान खेतों की और पहुचे तो सीर पीट कर डोने लगे कमवेश यही नजारा जीले के हर इलाके में दिखाई दिया अनुमान लगाया जा रहा है कि करीब 20 फीस दी गेहूं की फसल चोपठ हुई है जीले के हर शेतर में शुकरवार की भोर में करीब डेट घंटे तक तेज बारिश से चली आंधी पानी और ओला विरिश्ची हुई मौसम की इस बेरुखी से खेतों में पड़ी गेहूं सरसो चनामचर अरहर की फलियों को 30 से 50 परतीशत तक नुकसान पहुचा है गेहूं की फसल तो खेतों में ही पसर गई किसान अभी पिछले साल की बरबादी से उभर भी नहीं पाये थे कि इस साल भी मौसम की मार ने कमर तोड़ दी अवारा जानवरों के द्वारा लगातार किये जा रहे नुकसान के बाद किसी तरह से किसानों ने हिमच जुटा कर सरसो चनामचर अरहर की खेती की थी उमीद थी कि इस बार फसल अच्छी हो जाएगी लेकिन इस तरह से हो रहे प्राकृतिक प्रकॉप ने किसानों के सामने मुसीबत खड़ी कर दी सबसे जादा प्रेशानी छोटे मजोले और बचाई पर खेती करने वाले किसानों पर आई है जिन्होंने कर्ज लेकर खेतों को तयार किया था हर दोई से शमद आता शाही दली की रिपोर्ट करीब हम लोगन को लाखन रुप्या कोई सुनवाई ना इसा ही लेटेस को पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थेयर वाद जैबंड बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेबल मारिज पालस राज गराना इंद फानस पानक्वेट आखे गाराना जोती अर्प्राइब